आपने इंडियन रेल्वेज की कई सारी कहानिया सोने ही होंगे बट ये कहानी थोड़ी अलग है ये कहानी एक सची घटना ब्याधारित है जो कियाद से करीब 16 साथ पहने की है सार्थक इंडियन रेल्वेज की मालगारी में एक सिक्यूरिटी गार्ड का काम करता था 8 घंटे ड्यूटी करने के बाद उसे और 6 घंटे की ड्यूटी मिली थी ठकान की वज़े से कब उसे नीन दा गई उसे पता ही नहीं चला और जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि गारी डिस्बैलेंस हो रही है ये देखने के लिए कि आखिर क्या प्रॉब्लम है वो तुरंट वहाँ से बाहर रिकला हेलो हेलो सर कारी को रोक दिया जाए यहाँ प्रॉब्लम हो गई है क्या क्या फिर यहावास सुन पा रहे है प्लीस सर ट्रेन को तरकाल स्लोक दिया जाए हेलो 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 उसमें बहुत कोशिश की कि वो ड्राइवर से कॉंटेक्ट कर पाए बगर वोखी टॉकी काम ही नहीं कर रहा था वही हुआ जिस बात का सार्थक को डर था उसका कमपार्टमेंट मालगारी से डिटैच हो गया और अब सार्थक को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे मालगारी बहुत देजी में आगे बढ़ते हुए जा रही थी और सार्थक की बोगी बुलते हुए पीछे पीछे आ रही थी आगे ट्रैक पर एक डाइवर्जन आया मालगारी तो सीधे आगे चली गई मगर सार्थक की बोगी वहीं डाइवर्ट हो गी और एक ऐसे रूट पर चली गई जिस पे अब कोई भी गाड़ी आती जाती नहीं थी ये जगह रात के वक्त में बेहर डरावनी और सुनसान लग रही थी अब क्या करूं मैं पुलिस को फोन करता हूँ सार्थक के पास लास्ट आप्शन यही था कि वो रेलवे पुलिस फोर्स को कॉल करे और उन्हें मदद के लिए बुला ले मगर उस एरिया में नेट्वर्क था ही नहीं अरे यार सिगनल भी था नहीं है यहां पर यह चेक करने के लिए कि आसपास में नेट्वर्क आ रहे दिए सार्थक गाड़ी से नीचे उतर गया साला किसमत ही खाराब है मेरा सार्थक की जगह पे अब बुरी तरह से फास चुगा था अगर उसका फोन रेलवे पुलिस से कनेक्ट नहीं होता तो उसे यहीं रहना पड़ता इस पूरे एरिया में एक भी नेट्वर्क आ और नहीं था इसलिए सार्थक अब किसी से भी मदद नहीं मांग सकता था असल में वो यहाँ ट्रैप हो चुका था लाश्ट आप्शन उसके पास यही था कि वो चुपचापचा कर अपने कैबिन में सो जाए और सुबह होने का इंतिजार करे सार्थक निराशो कर वापस कैबिन में आ जाता है और चुपचापचा कर सो जाता है सार्थक अभी सोया हुआ ही था तब ही अचानक से कैबिन के दिवार पे एक जुर्दार पत्थर की आवाज आई जिसकी वज़ा से उसकी नींद खुल गई कौन है यह चेक करने के लिए कि आखिर वो आवाज कहां से आई सार्थक अपने कैबिन से बाहर जाने लगा झाल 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 यहां आसपास में कोई गाउं है क्या लगता है कोई पागल है अरे बहे रहे हो क्या पागल हो गया है क्या सार्थक अंदर बैठकर यही सोच रहा था एक ऐसी मुसीबत उसके गले पड़ गई है वो फिर से कॉल लगाने की कोशिश करता है पर अभी भी नेटवर्क नहीं था प्लीज कॉल लग जा सार्थक दर्वाजा कोल कर यह देखना चाहता था कि वो आदमे यहां से गया या नहीं मगर उसने दर्वाजा नहीं खुला क्योंगी उसे डर था कि उसके साथ कुछ गलत ना हो जाए रात के दो बज़ रहे थे सार्थक अभी अपने कैबिन में सो रहा था सार्थक को लगा कि वो इंसान अब जा चुका है इसलिए वो आराम से सोया हुआ था पर वो वापस आ गया विंडो की तरफ से हाथ बसा कर वो कैबिन का दर्वाजा कोलना चाहता था पर किसमत अच्छी थी सार्थक की जो उसका हाथ वहां तक नहीं पहुँच पाया वो फिर से वापस आया पर इस बार उसके हाथ में पत्थर था उसने वो पत्थर सीधा सार्थक की और चला दिया सार्थक बहुत बड़ी मुसीबत में फस चुका था उससे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे अपनी जान बचाने के लिए सार्थक ने उसे अपनी तरफ इतने जोर से खी जा कि उसका सर विंडो पर लगकर फट गया और वो वहीं बेहो शुकर गिर गया बहुत फुदक लिया तुने कल सुबा तक तु चेल में होगा सार्थक उसे रस्यों से बान देता है ताकि कल सुबा वो उसे पुलिस को सौप सके पर कौन जानता है कल सुबा तक सार्थक सही सलामत रहेगा या नहीं आगे की कहानी पार्ट्टू में दिखाए जाएगी तब तक के लिए आप अपने आपको सही सलामत रखे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए एक और बात दोस्तो अगर आप हमारे चैनल का मेंबर्शिप जॉइन करते हैं तो आप हमारे हर वीडियो को एक हफते पहले ही देख सकते हैं क्या आप हमारे